पाजी मुझे याद है 22 साल पहले जब मैंने गदर देखी थी तब क्या था कि आ, दो फिल्में आ रही थी। लगान बहुत हाइप थी आमिर खान की फिल्म है। और गदर इंडस्ट्री के लोग मैं आपको मुझे चूँकि मैं मास कम्युनिकेशन का स्टूडेंट था तब फाइनल ईयर में था हम खूब पढ़ते थे इस तरीके की चीज़ें कि गदर इंडस्ट्री के लोग इसको गदर नहीं गटर कह रहे थे। उसके बाद फिल्म आई और आपने हैंडपंप उखाड़ के जितनी हड्डियाँ नहीं तोड़ी ना उससे ज़्यादा नेशनल इंटरनेशनल रिकॉर्ड इस फिल्म ने तोड़े। लेकिन आज जब मैं 22 साल के बाद देखता हूँ मैं आपको बताऊँ कि मैं खूब मॉनिटर करता हूँ कौन क्या कह रहा है कौन क्या बोल रहा है। हालात बहुत बदले नहीं है। गदर का ट्रेलर आया और किसी की टाइमलाइन पे मुझे एक ट्वीट नहीं दिखाई दिया एक पोस्ट नहीं दिखाई दिया। बदले हालात नहीं है।
नहीं, वो तो रहेगा, ऐसे ही रहेगा। और मैं तो इन चीज़ों से इतना यूज्ड हूँ कि मैं इन चीज़ों की परवाह ही नहीं करता और पहले भी नहीं करता था, तो इसलिए कभी परवाह कब क्यों करूँगा। मैंने बोला जो भी है फिल्म आपको बनाती है, आप फिल्म को नहीं बनाते। और जो अच्छी फिल्म है तो जनता उसको लेती है और उससे फिर गदर बना देती है।
गदर बना देती है और गदर जानते हैं मुझे लगता है जो मेरा अपना ऑब्जर्वेशन है गदर से लोग कनेक्ट क्यों करते हैं? गदर का जो तारा सिंह है वो मुझे जब मैंने देखा और इतने लोगों से बात की इतने बीच बीच में इतने शो किए हर साल गदर के दस साल हो रहे हैं गदर के पंद्रह साल हो रहे हैं तो सारे लोगों का जो मेरा भी और उनका ऑब्जर्वेशन जो है कि गदर और तारा सिंह और आप अलग अलग नहीं हैं। शांत हैं कम बोलते हैं फैमिली के लिए जुड़े रहते हैं हाथ पकड़ के रहते हैं। और जब कुछ होता है ज़रूरत पड़ती है तो जब चीखते हैं तो आवाज़ निकलती है। आप कैसे इन दोनों चीज़ों को गदर वर्सेस तारा सिंह को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, मैं हम- हमेशा कहता हूँ कि हम एक्टर हैं और हमारे अंदर हर तरह के इंसान बसे हुए हैं।
हम्म।
हम एक वहशी भी हैं, हम एक अच्छे भी हैं, हम एक दयालु भी हैं, हम एक लड़ाकू भी हैं, हम कनिंग भी हैं, हम चीटर्स भी हैं, सब कुछ हमारे अंदर भरा हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये जब एक्टर इन सब चीज़ें जो उनके अंदर भरी हुई हैं, वो गुण जब उन्हें सब्जेक्ट्स आते हैं, उसमें जब अपने उस चीज़ को निकालता है, तब उसका मज़ा हमें आता है।
हम्म।
और तो जितनी भी फिल्में मैंने की हैं, ऑब्वियसली मेरी mostly films have been the character जहाँ एक लड़का है, बच्चा है, या फादर है या हस्बैंड है, वो सिंपल है, लेकिन जब वक्त आता है तो उस वक्त के साथ चलता है और कभी भी किसी चीज़ को आँच आने नहीं देता, जैसे एक फादर को होना चाहिए। तो वो एक चीज़ रही है और एक सच्चाई की रही है जो हमेशा सच्चाई के साथ रहता है। Because I am I am a very honest person, I like to be as honest as possible, not like to be, I am honest. झूठ बोलूँगा तो मेरे चेहरे पे दिख जाएगा मैं झूठ बोल रहा हूँ।
I know, I know. हाँ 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 हाँ।